तीन दिन एक मुठी खालो, पूरी जिन्दगी, सुगर रोग, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मोटापा, एनिंद्रा, हडियों की कम जोड़ी और ये दिल से जोड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे के बारे में बताएंगे, जिसका परियोग करके, आप अपने पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी बना सकते हैं, और अपने सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर सकते हैं, दोस्तों आपने इसकी एक मुठी का सेवन हर रोज करना है, और तीस इसरे दिन से ही आपको इसके चमतकारी नतीजे दिखाए देंगे, और 21 दिन में तो आपको इसके भरपूर फाइद देंगे, इतना चमतकारी है इनुस्खा, दोस्तों क्या आपको डाइवर्टीज की बीमारी हैं, और आप अपने इस सुगर की बीमारी को कंट्रोल करना च चाहते हैं, और इस डाइवर्टीज की बीमारी के जो भी कॉम्प्लिकेशन होते हैं, उनसे भी बचे रहना चाहते हैं, तब भी दोस्तों आपने इनका हर रोज सेवन करना चाहिए, दोस्तों इससे आपका सुगर लेवल कंट्रोल होगा, और इस डाइवर्टीज की बीमार को बढ़ाना चाहते हैं दोस्तों तब भी आपने इनका सेवन हर रोज करना चाहिए एक मुठी की मात्रा में और यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि इससे आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बहुत अधिक बढ़ जाएगी और दोस्तों यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की रोगों से लड़ने की सकती हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे बहुत त्रहें की बीमारिया आपके आज पास भी नहीं आएगी। दोस्तों, यदि आपके सरीर में बैड कोलोस्टोल बहुत अधिक बढ़ा हुआ है और आप अपने सरीर में अच्छे कोलोस्टोल की मातरा को बढ़ाना चाहते हैं तब आपने इसका एक मुठ्य का सेवन हर रोज करना है और 15 दिन में आपको इसके चमतकारी नतीजे दिखाई देंगी दोस्तो जब आप 15 दिन के बाद अपना टेस्ट कराओगे तब आपको बहुत जबरदस्त नतीजे मिलेंगे दोस्तो यदि आपको hard blockage है या फिर आपको hard attack के आने का डर है दोस्तो तब भी आपको इसकी एक मुठी का सेवन हर रोज लगातार 21 दिन तक करना चाहिए इससे आपकी hard blockage की समझ्या आपको नहीं आएगी क्योंकि ये cholesterol level को सही करेगा और दोस्तो आपको hard attack से भी बचाएगा यानि आपके heart को मसबूत करने का काम भी करेगा यानि ये नुसका cholesterol का इलाज करेगा heart blockage का इलाज करेगा और hard attack के आने का भी इलाज करेगा दोस्तो क्या आपको एनिंद्रा की बीमारी है और आप इस एनिंद्रा की बीमारी से छुटकारा पाना चाहते हैं दोस्तो तब भी ये नुसका आपके लिए बड़े काम का है क्योंकि इनमें magnesium बहुत अदिक मातरा में पहेचाता है और magnesium मासपेशियों को अराम पहुचाने का काम करता है जिससे हमें अच्छी नीद आती है हडियों की कमजोरी दोस्तो हडियों के विकास उनके निर्मान और देकबाल के लिए हमें calcium की जरूरत होती है calcium की कमी से ही हडि के रोग होने का खत्रा बहुत अदिक बढ़ जाता है क्योंकि इससे हमारी स्रीर की हडियां नाजुक और कमजोर हो जाती है या फिर स्रीर में दर्द की समस्या भी आती है हडियों के दर्द की तो दोस्तो तब भी आपने इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए एक मुठी की मात्रा में क्योंकि ये नुस्खा calcium का खजाना है और आपके स्रीर की हडियों को मजबूत करने का काम करता है दोस्तो इसके अलावा इस नुस्खे में magnesium भी है जो हडियों के लिए एक बेहत जरूरी पोस्ततव है दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपके सरीर की हडियां वजर के समान मजबूत हो जाएंगे स्ट्रेस को करता है कम दोस्तो क्या आपको तनाव रहता है तब भी आपने इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए क्योंकि ये नुस्खा vitamin C से भरपूर है और दोस्तो एक सोध में ये बात साबित हो चुटी है कि vitamin C से हमारा तनाव कम होता है गठिया रोग दोस्तो गठिया जैसे हड़ी रोगों के लिए ये चमतकारी ओस्ती है क्योंकि इन में कैल्सियम भरपूर मातरा में पाया जाता है जो आपको गठिया के दर्द से छुटकारा दिलाते हैं जोडों के दर्द से छुटकारा दिलाते हैं यानि आपको कवज, पेट में गैस और ये एसिडिटी की समझ्च है और दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि ये पेट में गैस, कवज और एसिडिटी हमारी सिरीर के 72 बीमारियों का कान बनती है दोस्तो यदि आप इन 72 बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं तब आपको अपने इन पेट के रोगों का इलाज करना जरूरी है और दोस्तो ये नुसका आपको इन सभी पेट के रोगों से बचाएगा क्योंकि दोस्तो इसके अंदर फाइबर बहुत अधिक भरपूर मातरा में पायज आता है और दोस्तो ये तो अप जानते ही हैं कि यदि हम फाइबर का सेवन अधिक करते हैं तो इससे हमारा पाचनतंतर मजबूत होता है और यदि हमारा पाचनतंतर मजबूत होगा तो हम जो खाएंगे वो पच जाएगा वो हमारे सरीर में लगेगा एक तो इससे हमारी ताकतवर बोडी बनेगी हमारी सरीर की कमजोरी का इलाज होगा और दूसरा हमें पेट में गैस, कबज और एस्टिटी की समझया नहीं आएगी यानि ये नुस्खा आपके सरीर की कमजोरी का इलाज करेगा आपके पाचन दंतर को मजबूत करेगा कबज, गैस और एस्डिटी का भी इलाज करेगा आँखों की रोशनी दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है दोस्तो तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए क्योंकि आँखों के लिए भी ये नुस्खा एक वर्दान कीत रहे है क्योंकि इस नुस्खे में विटामिन A भरपूर मात्रा में पाया सता है और विटामिन A की कमी से ही हमारी आँखों की रोशनी कमजोर होती है तो यनी कि ये नुष्खा आपकी आँखों के रोजनी को बढ़ाने का काम भी करेगा blood passer को control करने का काम करेगा आपके दिमाग को तेज करने का काम करेगा दोस्तो यदी आपके सरीर में खून की कमी है और आप इस खून की कमी का इलाज करना चाहते हैं तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए वर्दान है क्योंकि दोस्तों इस नुस्खे में आइरन और फोलेट भरपूर मातरा में पाया जाता है जो आपके स्रील में इस खून की कमी का इलाज करता है। तो चले दोस्तों ये तो हो गए इसके फाइदे अब जानते हैं कि वो चमतकारी चीज है क्या जो आपको इतने सारे चमतकारी फाइदे परदान करती हैं आपको इन सबीत रहें के रोकों से बचाने का काम करती हैं। चमतकारी ओस्ती हैं जो आंतरिक स्वास्ती से लेकर तवचा और बालों के लिए भी एक चमतकारी ओस्ती की तरहें काम करते हैं। पौसक तत्वों की बात करें तो कद्दू के वीज फाइबर से भरपूर हैं जो पाचनतंतर को सवस्त रखने के साथ साथ कबज जैसी समस्या मोटापे को कम करने का काम भी करते हैं। इसके लावा इसमें विटामिन C और E भी भरपूर मातरा में पाये जाता हैं। जो तवचा के लिए सबसे कारगर विटामिन माने जाते हैं। इसके लावा कद्दू के वीच, कलोरी, प्रोटीन, कार्बोहेट्रेट, आइरन, सोडियम, वैफोलेट आदी तत्वों से भी भरपूर हैं। तो दोस्तो आप इन सब के फाइदे जान गए होंगे। कि जिसमें इतने सारे गुण हैं उसके फाइदे कितने होंगे। अब जानते हैं इसके सेवन की विदी के बारे में। दोस्तो आपने क्या करना हैं। इसका सेवन आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप एक मुठी कद्दू के रा सीड लें। यह आपको बजार से हर सोप से मिल जाएंगे। यह मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। आप उनको सुबह बासी मुँ ऐसे ही चबा चबा कर खासते हैं। और उपर से एक गिलास हलका गुनगुना गरम पानी पी सकते हैं। यह फिर आप एक मुठी कद्दू के दीच लेकर एक गिलास पानी में उनको उबालों और अच्छी तरह से मसल लें। और उसको उबालकर आप उसका सेवन करें। यह आप काड़ा बनाकर सेवन करें। यह अप उसको दूसरे तरीके से कर सकते हैं। दो गिलास पानी में उसको उबाले और जब तक वो एक गिलास नहीं रह जाए तब तक आप उसको उबालते रहे एक गिलास के बाद पिले यानि इन तीन तरीकों में से किसी भी तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं आपको proper वो ही फाइदे मिलेंगे जो आपको चाहिए आपके सरीर को निरोगी बनाने के लिए तो दोस्तों देर किसे बात किये हैं आप भी इस नुस्खे का आज ही सेवन कीजी और अपने सरीर को ब बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों